Hello everyone, welcome to Study Cloud. आज इस वीडियो में हम करेंगे September महीने के चौथे हफ्ते से बेस्ट 75 क्वेश्चंस। तो ये September महीने का पार्ट फोर है। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं इम्पोर्टेंट डेज, यानी कि महत्वपूर्ण दिन कौन-कौन से रहे। पहला है वर्ल्ड रोज डे, ये होता है 22 September को। फिर है वर्ल्ड राइनो डे, ये भी होता है 22 September को। International day of sign languages, ये मनाया गया 23 September को और इस बार इसका थीम था sign languages are for everyone, sign languages are for everyone. World maritime day, विश्व समुद्री दिवस, ये भी मनाया गया 24 September को और इस बार इसका थीम था sustainable shipping for a sustainable planet. इस बार भारत में मनाया गया अंत्योदय दिवस, ये मनाया गया 25 September को। चूँकि इसी दिन पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्मदिन होता है, इसलिए इस दिन को मनाते हैं अंत्योदय दिवस। ये मनाया गया 25 September को। वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे, ये मनाया गया 25 September को और इस बार इसका थीम था transforming global health, transforming global health. World environmental health day, ये होता है 26 September को। International day for the total elimination of nuclear weapons, ये भी होता है 26 September को। वर्ल्ड टूरिज्म डे, ये मनाया गया 27 September को और इस बार इसका थीम था tourism and rural development. World rabies day, ये होता है 28 September को और इस बार इसका थीम था end rabies collaborate vaccinate, end rabies collaborate vaccinate. World heart day, ये होता है 29 September को और इस बार इसका थीम था use heart to beat cardiovascular disease, use heart to beat cardiovascular disease. और लास्ट है इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे, ये मनाया जाता है 30 September को। तो ये थे महत्वपूर्ण दिन। अब आइए देखते हैं ऑबिचुअरीज, यानी कि ऐसे मशहूर लोग जिनकी चौथे हफ्ते में मृत्यु हो गई, उनके श्रद्धांजलि के रूप में। लीजेंडरी रविंद्र संगीत सिंगर, ये रविंद्र संगीत गाती थी, ये थी पूर्वा डैम, इनकी मृत्यु हो गई। जाने माने मराठी एक्ट्रेस आशा लता वाबगांवकर, इनकी भी मृत्यु हो गई। पूर्व कनाडा के प्रधानमंत्री जॉन टर्नर, इनकी भी डेथ हो गई। नेपाल के लीजेंडरी माउंटेनियर अंग रीता शेरपा, इनकी भी डेथ हो गई। आसाम के फेमस म्यूजिशियन विभू रंजन चौधरी, इनकी भी डेथ हो गई। Minister for state for railways Suresh Channabasappa Angadi, इनकी भी डेथ हो गई। Former Australian cricketer Dean Jones, पूर्व ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर डीन जोन्स, इनकी भी डेथ हो गई। Veteran atomic scientist and former chairman of atomic energy commission doctor Shekhar Basu, इनकी भी डेथ हो गई। जाने माने playback singer S P Balasubrahmanyam, इनकी भी डेथ हो गई। एक्टर भूपेश पांड्या, इनकी भी डेथ हो गई।
एमिनेंट इकोनॉमिस्ट, प्रसिद्ध इकोनॉमिस्ट ईसर जज अहलुवालिया, इनकी भी मृत्यु हो गई। पूर्व यूनियन मिनिस्टर जसवंत सिंह की भी मृत्यु हो गई। आसाम की पहली जो महिला मुख्यमंत्री थी सईदा अनवरा तैमूर, इनकी भी डेथ हो गई। अब आइए हम देखते हैं एमसीक्यू फॉर्मेट की तरफ। तो हमारा पहला प्रश्न है, जुडिशियरी जजेज and the administration of justice, इस पुस्तक के लेखक कौन है? ये पुस्तक लिखी गई है आर भानुमति के द्वारा। ये पुस्तक लिखी गई है आर भानुमति के द्वारा। ये सुप्रीम कोर्ट की पूर्व जज हैं, ये तमिलनाडु से हैं और ये झारखंड हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस भी रह चुकी हैं आर भानुमति। और ये भी ध्यान रखिए, वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में अभी केवल दो महिला जज हैं, एक हैं इंदिरा बनर्जी और दूसरी हैं इंदु मल्होत्रा। दूसरा प्रश्न है, पोषण अभियान के तहत कुपोषण को नियंत्रित करने के लिए किस मंत्रालय ने महिला और बाल विकास मंत्रालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? ये किया है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने। आयुष मंत्रालय ने महिला और बाल विकास मंत्रालय के साथ एक समझौता ज्ञापन साइन किया है ताकि कुपोषण को नियंत्रित किया जा सके। और हमारे आयुष मंत्री हैं श्रीपद यशो नायक, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है नॉर्थ गोवा। पोषण अभियान के विषय में कुछ बातें ध्यान रखिए। पोषण अभियान जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा झुंझुनू राजस्थान से लॉन्च किया गया था। और भारत में September माह को हम पोषण माह के रूप में मनाते हैं और एक से सात September तक को हम राष्ट्रीय पोषण सप्ताह के रूप में मनाते हैं। और जो हमारी महिला और बाल विकास मंत्रालय के मंत्री हैं वो हैं स्मृति ईरानी, जो कि टेक्सटाइल मिनिस्टर भी हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन और साइबर सुरक्षा पर नीतियों के साथ आने वाला देश का पहला राज्य कौन है? कौन ऐसा राज्य है जिसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन और साइबर सुरक्षा पर अपनी नीतियाँ बनाई है? ये राज्य है तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य जो है वो अब मछली उत्पादन में भी नंबर वन राज्य बन चुका है। तमिलनाडु सरकार ने हाल ही में वहाँ की मुख्यमंत्री पुरस्कार दिया था सौम्या स्वामीनाथन को, जो कि डब्ल्यू एच ओ की साइंटिस्ट हैं, उन्हें तमिलनाडु सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री पुरस्कार दिया गया था। और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं इडापडी के पलानीस्वामी। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने कितने प्रभावित जिलों में नशा मुक्त भारत अभियान शुरू किया है? ये नशा मुक्त भारत अभियान शुरू किया गया है दो सौ बहत्तर प्रभावित जिलों में। और जो इसके मंत्री हैं, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के मंत्री हैं, वो हैं थावरचंद गहलोत। इनके इनके द्वारा ये शुरू किया गया दो सौ बहत्तर जिलों में नशा मुक्त भारत अभियान। उन दो महिला अधिकारियों का नाम बताइए जिन्हें भारतीय नौसेना के हेलीकॉप्टर स्ट्रीम में ऑब्जर्वर के रूप में शामिल होने के लिए चुना गया है। ये बनी है एयरबॉर्न टैक्टिशियंस। ये दो जो महिला अधिकारी हैं, इनका नाम है कुमुदिनी त्यागी और रीति सिंह। कुमुदिनी त्यागी और रीति सिंह, जिन्हें पर्यवेक्षक यानी कि ऑब्जर्वर बनाया गया है भारतीय नौसेना के हेलीकॉप्टर स्ट्रीम में। ये बनी है एयरबॉर्न टैक्टिशियंस।
किस राज्य ने अम्मा मोबाइल राशन शॉप के तहत 3401 मोबाइल सार्वजनिक वितरण आउटलेट लॉन्च किए हैं? ये किया गया है तमिलनाडु राज्य के द्वारा। तमिलनाडु राज्य ने अम्मा मोबाइल राशन शॉप के तहत चौंतीस सौ एक यानी कि तीन हज़ार चार सौ एक मोबाइल सार्वजनिक वितरण आउटलेट लॉन्च किए हैं। इन्हें अभी अभी शुरू किया गया है। किस आईआईआईटी संस्थान ने कम लागत वाली वेंटिलेशन डिवाइस जिसका नाम है श्वासनेर इसे बनाया है? ये बनाया है ट्रिपल आईटी भुवनेश्वर ने। ट्रिपल आईटी भुवनेश्वर ने इसे बनाया है जिसका नाम है श्वासनेर। ये बनाया गया है ventilation device. Kitchens of gratitude इस पुस्तक के लेखक कौन है? ये पुस्तक लिखी गई है विकास खन्ना के द्वारा। मशहूर शेफ विकास खन्ना ने इसे लिखा है किचन्स ऑफ ग्रेटिट्यूड। 2020 इटालियन ओपन का पुरुष पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? ये जीते हैं नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ने ये जीता है 2020 इटालियन ओपन। और महिलाओं की बात करें तो महिलाओं में जीता है इसे सिमोना हेलेप ने। सिमोना हेलेप रोमानिया के खिलाड़ी हैं और नोवाक जोकोविच ये सर्बिया के खिलाड़ी हैं। और हाल ही में यूएस ओपन भी हुआ था, जिसको जीता था पुरुष में डोमिनिक थिएंग ने, जो कि ऑस्ट्रिया के खिलाड़ी हैं। और महिलाओं की कैटेगरी में बात करें तो महिलाओं में जीती थी नाओमी ओसाका, जो कि जापान की खिलाड़ी हैं। उन्होंने जीता था यूएस ओपन। कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय ने कंपनी लॉ कमेटी के कार्यकाल को एक साल और बढ़ा दिया है। इस समिति का प्रमुख कौन है? इसके हेड कौन है इस कमेटी के? इसके हेड हैं राजेश वर्मा। इस कमेटी के हेड हैं राजेश वर्मा। किस राज्य ने किसानों की कठिनाइयों को कम करने के लिए ई पीक पहाड़ी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? ई पीक पहाड़ी ये लॉन्च किया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। और कुछ दिनों पहले महाराष्ट्र की सरकार ने एक और ऐप लॉन्च किया था जिसका नाम था महाकवच। ताडेज पोगाकर, जिसने Tour de France cycling event को जीता है, वो किस देश से हैं? वो हैं स्लोवेनिया से। ताडेज पोगाकर ये स्लोवेनिया के हैं। और ये जो साइकिलिंग रेस है ये एल्प्स की पहाड़ियों में आयोजित की जाती है, जिसका नाम है टूर डे फ्रांस। और इसे जीता है ताडेज पोगाकर ने, जो कि स्लोवेनिया के हैं। कौन सी कंपनी है जो गेम स्टूडियो बेथेस्डा सॉफ्टवर्क्स की मूल कंपनी जिसका नाम जेनीमैक्स है, उस जेनीमैक्स मीडिया को सात दशमलव पाँच बिलियन डॉलर में खरीदा है? ये कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट ने जेनीमैक्स को साढ़े सात बिलियन डॉलर में खरीदा है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम United Nations Environment Programme UNEP UNEP के द्वारा भारत के लिए क्षेत्रीय राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? कौन बने हैं भारत के लिए रीजनल एम्बेसडर? ये बनी है खुशी चिंदलिया। खुशी चिंदलिया को क्षेत्रीय राजदूत बनाया गया है यूएनईपी के द्वारा भारत के लिए। और यूएनईपी का हेडक्वार्टर है नैरोबी, जो कि केन्या में है। और यूएनईपी के द्वारा भारत में सद्भावना राजदूत बनाया गया था, उनका नाम था दिया मिर्जा।
किस सोशल मीडिया कंपनी ने छोटे व्यवसायों की मदद करने के लिए एक नया फीचर बिजनेस सुइट लॉन्च किया है? ये कंपनी है फेसबुक। फेसबुक ने एक नया फीचर लॉन्च किया है जिसका नाम है बिजनेस सुइट। ये लॉन्च किया गया फेसबुक के द्वारा और ये बेसिकली लॉन्च किया गया है छोटे व्यवसायों की मदद करने के लिए। केंद्र सरकार ने किस राज्य में न्यूट्रिनो वेधशाला स्थापित करने की योजना बनाई है? ये न्यूट्रिनो वेधशाला बनेगी तमिलनाडु में। तमिलनाडु के थेनी जिले में बोदी वेस्ट हिल्स जो है वहाँ पे ये बनाई जाएगी न्यूट्रिनो वेधशाला। ये केंद्र सरकार के द्वारा तमिलनाडु में बनाई जा रही है। किस राज्य ने मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना शुरू की है? ये योजना शुरू की गई है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना। इस योजना के तहत चार हज़ार रुपये की वित्तीय मुआवजा सरकार की तरफ से दी जाएगी किसानों को। महिलाओं और बच्चों के खिलाफ अपराधों से निपटने के लिए किस राज्य ने पाँच जिलों में प्रोजेक्ट शील्ड पहल शुरू की है? ये राज्य है तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य के पाँच जिलों में प्रोजेक्ट शील्ड चलाई जा रही है और ये चलाई जा रही है महिलाओं और बच्चों के खिलाफ अपराधों को कम करने के लिए, उनसे निपटने के लिए। और इसी प्रकार की एक योजना चलाई जा रही है, एक ऑपरेशन चलाई जा रही है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, जिसका नाम है ऑपरेशन दुराचारी। ये वहाँ की महिलाओं से छेड़छाड़ रोकने के लिए वहाँ पे चलाई जा रही है ऑपरेशन दुराचारी, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई जा रही है। भारत सरकार ने यूनिसेफ के साथ मिलकर भारत में कौन सा वैश्विक बहुहितधारक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? Global multi stakeholder platform. इसका नाम है यू वाह। भारत सरकार ने यूनिसेफ के साथ मिलकर लॉन्च किया है, इसका नाम है यू वाह। यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। SEBI, Securities and Exchange Board of India. SEBI ने किसकी अध्यक्षता में सोशल स्टॉक एक्सचेंज पर एक तकनीकी समिति का गठन किया है? इसके अध्यक्ष होंगे हर्ष कुमार भानवाला। ये नाबार्ड के पूर्व चेयरमैन हैं हर्ष कुमार भानवाला, जो कि इस सोशल स्टॉक एक्सचेंज पर जो एक समिति बनी है इसके अध्यक्ष होंगे। और वर्तमान में जो नाबार्ड के चेयरमैन हैं उनका नाम है चिंतला गोविंद रजुलू। राफेल विमान उड़ाने वाली भारत की पहली महिला फाइटर पायलट कौन बनने वाली हैं? इनका नाम है शिवांगी सिंह। ये वाराणसी की हैं। इनका नाम है शिवांगी सिंह, जो कि राफेल विमान उड़ाएंगी। और राफेल विमान जो है वो भारत ने खरीदा है फ्रांस से। फ्रांस की कंपनी the salt aviation से ये राफेल विमान खरीदे गए हैं। और ये राफेल विमान जो है वो भारत आए हैं और नंबर सेवनटीन स्क्वाड्रन में शामिल हुए हैं, जिसे गोल्डन एरो स्क्वाड्रन भी कहते हैं, उसमें ये शामिल हुए हैं राफेल विमान। वॉइसेज ऑफ डिसेंट इस पुस्तक के लेखक कौन है? वॉइसेज ऑफ डिसेंट ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है मशहूर इतिहासकार रोमिला थापर के द्वारा। Voices of dissent. Mohamed Hussein Roble को किस देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? मोहम्मद हुसैन रोबल ये बने हैं सोमालिया के नए प्रधानमंत्री।
भारत का एकमात्र अभिनेता कौन था जिसने वर्ष 2020 के लिए टाइम मैगजीन की 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में जगह बनाई? ये हैं आयुष्मान खुराना, जो कि 100 most influential people of the year 2020 हैं, उसमें ये जगह बनाए हैं 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में। और इस सूची में बिल्किस दादी भी हैं, जो कि शाहीन बाग में हुए प्रोटेस्ट का चेहरा थी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हैं और अभिनेताओं में एकमात्र अभिनेता हैं Ayushmann Khurrana. Indian Council of Agricultural Research, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने राष्ट्रीय कृषि उच्चतर शिक्षा परियोजना के तहत किस हैकाथॉन की घोषणा की है? इसका नाम है कृतज्ञ। जिस इस हैकाथॉन की घोषणा की गई है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा और इसका नाम है कृतज्ञ। किस राज्य ने मोक्ष कलश योजना शुरू की है? मोक्ष कलश योजना ये शुरू की गई है राजस्थान की सरकार के द्वारा। इसमें यदि किसी के परिवार में उनके किसी परिजनों की मृत्यु हो जाती है तो उनकी अस्थियों को गंगा में बहाने के लिए हरिद्वार तक जाने का बस का किराया सरकार देगी। तो ये किया है राजस्थान की सरकार ने मोक्ष कलश योजना की शुरुआत की है। किस केंद्रीय मंत्री ने आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की दूसरी वर्षगांठ मनाते हुए आरोग्य मंथन 2.0 की अध्यक्षता की? ये हैं हर्षवर्धन, हमारे स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन, इन्होंने अध्यक्षता की थी आरोग्य मंथन की। किस राज्य ने मुख्यमंत्री ग्रामीण विकास अचोनी यानी कि मुख्यमंत्री ग्रामीण परिवहन योजना की शुरुआत की है? ये शुरुआत की गई है आसाम की सरकार के द्वारा। आसाम राज्य ने मुख्यमंत्री ग्रामीण विकास अचोनी नाम की योजना शुरू की है। इसमें ग्रामीण इलाकों को यातायात की सुविधा मिलेगी। केंद्रीय आयुष मंत्री श्रीपद यशो नायक और केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने संयुक्त रूप से किस शहर में औषधीय पौधों की खेती के लिए पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट सेंटर शुरू किया है? ये पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट सेंटर शुरू किया गया है भदरवा में, जो कि जम्मू कश्मीर में है। ये सेंटर शुरू किया गया है भदरवा, जम्मू कश्मीर में। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के लिए किस गायक को सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? ये हैं येमी अलाडे। येमी अलाडे को सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। एसर इंडिया ने किस बॉलीवुड अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? एसर ताइवान की कंपनी है और एसर इंडिया ने नियुक्त किया है सोनू सूद को अपना ब्रांड एम्बेसडर। एसर इंडिया ने सोनू सूद को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। और हाल ही में सोनू सूद ने एक ऐप भी लॉन्च किया था जिसका नाम है प्रवासी रोजगार। प्रवासी रोजगार। किस राज्य ने छात्रों को सीखने, करियर काउंसलिंग और रोजगार प्राप्त करने में मार्गदर्शन करने के लिए you rise नाम का एक एकीकृत पोर्टल लॉन्च किया है? एक यूनिफाइड पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम है you rise. ये लॉन्च किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। उत्तर प्रदेश राज्य में ये लॉन्च किया गया you rise. और कुछ दिनों पहले एक और पोर्टल लॉन्च किया गया था उत्तर प्रदेश में जिसका नाम था NRI unified portal, NRI एकीकृत पोर्टल।
सीएट टायर्स ने किस बॉलीवुड अभिनेता को दो साल के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ये हैं आमिर खान। आमिर खान को सीएट टायर्स ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और आमिर खान एक और के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, जिसका नाम है वेदांतु। वेदांतु ने भी आमिर खान को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। वर्ल्ड रिस्क इंडेक्स, विश्व जोखिम सूचकांक में भारत का रैंक क्या है? भारत का रैंक है उनासीवां, भारत एटी नाइन्थ पोजीशन पे है। यानी कि यदि जल जलवायु परिवर्तन होता है तो भारत की स्थिति संवेदनशील है। और इसमें नंबर वन पे है वानुवातु। इसका मतलब ये है कि यदि जलवायु परिवर्तन होता है तो सबसे ज़्यादा प्रभावित होगा वानुवातु, ये सबसे ज़्यादा संवेदनशील है। और लास्ट पोजीशन पे है एक सौ इक्यासीवें स्थान पे है कतर, यानी कि अगर जलवायु परिवर्तन होता है तो इस स्थिति में कतर पे कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये सबसे कम जोखिम में है। किस राज्य ने गैर संक्रामक रोगों के लिए अपने उत्कृष्ट योगदान के लिए संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार जीता है? यानी कि गैर संक्रामक रोगों के नियंत्रण एवं रोकथाम में विशिष्ट कार्य करने के लिए संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार जीता है। ये राज्य है केरल। केरल ने ये पुरस्कार जीता है। कौन सा बैंक सेफ पे एक संपर्क रहित डेबिट कार्ड आधारित भुगतान सुविधा लॉन्च करेगा? ये जो जिसका नाम है सेफ पे, एक contactless debit card based payment facility है। ये किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया जाएगा? ये लॉन्च किया जाएगा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के द्वारा, safe pay. Reserve bank of India ने शहरी सहकारी बैंकों के समक्ष आने वाले साइबर सुरक्षा खतरों से निपटने के लिए कौन सा पाँच स्तंभीय या पाँच सूत्रीय रणनीतिक दृष्टिकोण बनाया है? इसका नाम क्या है? इसका नाम है गार्ड। ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा बनाया गया है। इसका नाम है गार्ड, जो कि शहरी सहकारी बैंकों से जो भी उनमें साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड खतरे आ रहे हैं तो उनसे निपटा जा सकता है इसके सहारे। International film festival of India, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, इसका जो इक्यावनवां संस्करण 2021 में होना है, ये किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? ये होगा गोवा में। ये गोवा में आयोजित किया जाएगा। और हाल ही में गोवा की बहुत सी चीज़ों को जीआई टैग मिला है, जैसे कि हरमल मिर्च है, खोला मिर्च है, एक मिठाई है जिसका नाम खाजे है, एक केला का प्रकार है जिसका नाम मोरा है। इन सभी चीज़ों को जीआई टैग मिला है। हरमल मिर्च, खोला मिर्च, खाजे मिठाई और केला है जिसका नाम है मोरा, इन सबको जीआई टैग मिला है। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय किस संगठन के साथ मिलकर रेज 2020 शिखर सम्मेलन का आयोजन करेगा? ये करेगा नीति आयोग के साथ मिलकर। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय नीति आयोग के साथ मिलकर रेज 2020 शिखर सम्मेलन का आयोजन करेगा। खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने किसे अपना सलाहकार नियुक्त किया है? कौन बने हैं adviser Khadi and village industries commission में? ये हैं सुनील सेठी। इनका नाम है सुनील सेठी। और खादी और ग्रामोद्योग आयोग के चेयरमैन हैं विनय कुमार सक्सेना।
जीमैक्स। जीमैक्स एक समुद्री अभ्यास है जो भारत किस देश के साथ करता है? ये भारत करता है जापान के साथ, जीमैक्स। और हाल ही में जापान के नए प्रधानमंत्री बने हैं, उनका नाम है योशीहिडे सुगा। जापान में नए प्रधानमंत्री बने हैं जिनका नाम है योशीहिडे सुगा। और जापान के साथ भारत और भी युद्ध अभ्यास करता है, जैसे कि सहयोग काइजिन, धर्मा गार्डियन, सिन्यू मैत्री। और भारत और जापान एक एक्सरसाइज करते हैं अमेरिका के साथ मिलकर, जिसका नाम है मालाबार। उसमें तीन देश होते हैं, भारत, अमेरिका और जापान। हाल ही में मध्य प्रदेश के किस शहर में सेंटर फॉर डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स की आधारशिला रखी गई? ये रखी गई ग्वालियर में। ये बनना है ग्वालियर में दिव्यांगजनों के लिए सेंटर फॉर डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स। प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, जिसे सौभाग्य योजना कहते हैं, इसने 25 सितंबर 2020 को कितने वर्ष पूरे किए? ये योजना लॉन्च की गई थी 25 सितंबर 2017 में, तो इसे अब तीन वर्ष पूरे हो गए हैं 25 सितंबर 2020 को। प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, जिसके जिसे बोलते हैं सौभाग्य योजना, और इसे अब तीन वर्ष पूर्ण हो चुके हैं। एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड, इसने किसे अपना प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है? कौन बने हैं इसके managing director energy efficiency services limited के? इनका नाम है रजत सूद। रजत सूद बने हैं इसके मैनेजिंग डायरेक्टर। भारत का पहला कोस्ट गार्ड एकेडमी किस शहर में स्थापित किया जाएगा? ये बनेगा मंगलुरु में। ये बनेगा मंगलुरु में पहला कोस्ट गार्ड एकेडमी। भारत के किस हवाई अड्डे को एसीआई द्वारा हवाई अड्डा स्वास्थ्य मान्यता यानी कि एयरपोर्ट हेल्थ एक्रेडिटेशन प्रदान किया गया है? ये मिला है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को, जो कि हैदराबाद में है। इसे मिला है हवाई अड्डा स्वास्थ्य मान्यता। किसे golden pen of freedom award 2020 से सम्मानित किया गया है? ये अवार्ड मिला है कोलंबिया की पत्रकार हैं ये, जिनका नाम है जिनेथ वेडोया लीमा। इन्हें ये मिला है golden pen of freedom award 2020। इन्हें बहादुरी के साथ पत्रकारिता करने के लिए ये अवार्ड दिया गया है और इन्हें ही मिला था Guillermo Cano world press freedom award. International monetary fund अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्यकारी निदेशक के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? कौन बने हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के एडवाइजर? ये बनी है सीमांचला दास। इनका नाम है सीमांचला दास। और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की डायरेक्टर जनरल हैं क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, जो कि बुल्गारिया की हैं। और इन दोनों का भी नाम याद रखिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राजेश खुल्लर ये बने हैं वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और समीर खरे ये एशियन डेवलपमेंट बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने हैं। राजेश खुल्लर और समीर खरे।
उत्तर प्रदेश का पहला गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? ये कहाँ बनेगा? ये बनेगा गोरखपुर में। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में पहला गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र बनेगा। और उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में बन रहा है फ़िल्म सिटी। उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में सबसे बड़ा फ़िल्म सिटी बन रहा है। भारत ने बौद्धिक संपदा सहयोग के क्षेत्र में किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन साइन किया है? भारत ने ये साइन किया है डेनमार्क के साथ। भारत ने समझौता ज्ञापन साइन किया है डेनमार्क के साथ। बीसीसीआई द्वारा महिला चयन समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? कौन बनी है चेयरमैन विमेंस सिलेक्शन कमेटी की? इनका नाम है नीतू डेविड। बीसीसीआई के द्वारा नीतू डेविड को महिला चयन समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। बीमा नियामक इरडई ने निम्नलिखित में से किस कंपनी की पहचान घरेलू रूप से व्यवस्थित महत्वपूर्ण बीमा कंपनी के रूप में की है? कौन सी इंश्योरेंस कंपनी है जो कि डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट इंश्योरेंस बनी है? ये कंपनियाँ हैं insurance corporation of India, general insurance corporation of India और न्यू इंडिया एश्योरेंस। ये तीनों कंपनी हैं जो कि घरेलू रूप से व्यवस्थित महत्वपूर्ण बीमा कंपनियाँ हैं। हेग में परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में भारत सरकार के खिलाफ बीस हज़ार करोड़ रुपए का रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स का केस किस कंपनी ने जीता है? ये कंपनी है वोडाफोन। वोडाफोन ने ये केस जीता है और वोडाफोन ने आइडिया के साथ मिलकर कंपनी बनाई है जिसका नाम रखा है वाई, वी आई वाई, और इसके सीईओ हैं रविंद्र ठक्कर। किस क्रिकेटर ने एम एस धोनी के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में विकेट कीपर के तौर पे सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड तोड़ा है? ये हैं अलाइसा हीली। ये ऑस्ट्रेलिया के विकेट कीपर हैं जिन्होंने महेंद्र सिंह धोनी का टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेज में जो विकेट लेने का सबसे ज़्यादा डिसमिसल करने का रिकॉर्ड था उसे अब तोड़ दिया है। ये ऑस्ट्रेलिया की विकेट कीपर हैं Alyssa Healy. Council of scientific and industrial research वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने 26 सितंबर को अपना उन्नासीवां स्थापना दिवस मनाया, सेवेंटी नाइन्थ फाउंडेशन डे। इस संगठन की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? सी एस I R की स्थापना हुई थी 1942 में, 1942 में। और अभी सी एस I R के चेयरमैन हैं शेखर मंदे। किस आई I T संस्थान ने मौसिक नाम का माइक्रो प्रोसेसर बनाया है? ये मौसिक नाम का जो माइक्रो प्रोसेसर है ये बनाया गया है आई I T Madras के द्वारा। दुर्गम चेरुवु झील पर निर्मित एक नए केबल स्टे ब्रिज का उद्घाटन किस शहर में किया गया? ये दुर्गम चेरुवु झील जो है वो है हैदराबाद में। तो इसका उद्घाटन किया गया हैदराबाद में। केबल स्टेट ब्रिज का उद्घाटन हुआ हैदराबाद में। एजुकेशन टेक स्टार्टअप वेदांतु ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? वेदांतु के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं आमिर खान, जो कि फ़ोनपे के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं और हाल ही में ये सी ए टायर्स के भी ब्रांड एम्बेसडर बने हैं आमिर खान। हाल ही में भारत के किस शहर में ट्राम लाइब्रेरी खोला गया है? ये ट्राम लाइब्रेरी खुला है कोलकाता में।
किस राज्य ने कक्षा आठ तक के छात्रों के लिए रेडियो पाठशाला कार्यक्रम शुरू किया है? ये रेडियो पाठशाला प्रोग्राम जो है ये शुरू किया गया है उड़ीसा के सरकार के द्वारा। उड़ीसा राज्य ने ये कक्षा आठ तक के छात्रों के लिए शुरू किया है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और गवर्नर हैं गणेशी लाल। केंद्र ने regional rapid transit system train के फ़र्स्ट लुक का खुलासा कर दिया है, जो कि दिल्ली से मेरठ जाएगी। दिल्ली गाजियाबाद होते हुए मेरठ तक जाएगी। ये कितनी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती है मैक्सिमम? ये चल सकती है 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। किस राज्य ने पर्यटन संजीवनी योजना शुरू की है? ये योजना शुरू की गई है आसाम के द्वारा। इसमें एक से बीस लाख तक का लोन उन कंपनियों को मिलेगा जो कि पर्यटन को बढ़ावा देंगी। ये शुरू की गई पर्यटन संजीवनी आसाम के द्वारा। भारतीय रिजर्व बैंक ने उपभोक्ता जागरूकता अभियान के लिए किस बॉलीवुड अभिनेता को नियुक्त किया है? ये हैं अमिताभ बच्चन। भारतीय रिजर्व बैंक ने अमिताभ बच्चन को कस्टमर अवेयरनेस कैंपेन के लिए नियुक्त किया है। एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किस राज्य के छोटे शहरों को, जो कि सेकेंडरी टाउन्स हैं, उनको विकसित करने के लिए 2200 करोड़ रुपए का ऋण मंजूर किया है? ये 2200 करोड़ रुपए का लोन मिलेगा राजस्थान को। ये राजस्थान को ये लोन दिया जाएगा ताकि वहाँ पेयजल और स्वच्छता के बुनियादी ढांचों में विकास किया जा सके। मेडिकल डिवाइस पार्क, जिसका नाम है मेड स्पार्क, ये किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? ये मेड स्पार्क बनेगा केरला में। J K L C sixer cement ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ये बने हैं Rohit Sharma. J K L C sixer cement के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं रोहित शर्मा। किस मंदिर का श्राइन बोर्ड मंदिर के लाइव दर्शन के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च करेगा? ये किया जाएगा माता वैष्णो देवी मंदिर के द्वारा। अब जो भी लोग हैं वो लोग अगर चाहें तो वो लाइव दर्शन कर सकते हैं ऐप के माध्यम से। आकाश एजुकेशन सर्विसेज लिमिटेड ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? आकाश एजुकेशन सर्विसेज लिमिटेड ने युवराज सिंह को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। किस मंत्रालय ने दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना इसके स्थापना दिवस को कौशल से कल बदलेंगे कार्यक्रम के रूप में मनाया? ये मंत्रालय है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, यानी कि ग्रामीण विकास मंत्रालय ने, जिसके मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। तो ये ग्रामीण विकास मंत्रालय ने इस स्थापना दिवस को कौशल से कल बदलेंगे नाम के प्रोग्राम से मनाया है। किस राज्य ने राज्य के 1000 ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को भोजन किट प्रदान करने का निर्णय लिया है? तो ये किया जाएगा केरल के द्वारा। केरल राज्य वहाँ के 1000 ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को भोजन किट प्रदान करेगा। किस बैंक ने warehouse commodity finance app launch किया है? ये ऐप लॉन्च किया गया है एचडीएफसी बैंक के द्वारा। Warehouse commodity finance app launch किया गया एचडीएफसी बैंक के द्वारा और एचडीएफसी बैंक के नए मैनेजिंग डायरेक्टर अब बने हैं, जिनका नाम है शशिधर जगदीशन।
भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण, telecom regulatory authority of India, TRAI TRAI के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? कौन बने हैं ट्राई के चेयरमैन? इनका नाम है P D Vaghela. P D Vaghela को ट्राई का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। निम्नलिखित में से किसने अपने नए ब्रांड अभियान संपर्क रहित कनेक्शन यानी कि कॉन्टैक्टलेस कनेक्शन की शुरुआत की घोषणा की है? ये जो है ये प्रोग्राम है एसबीआई कार्ड का। ये अभियान कॉन्टैक्टलेस कनेक्शन ये है एसबीआई कार्ड का। मोख्तर ओवने मोख्तर ओवने को किस देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो मोख्तर ओवने बने हैं माली के नए प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गंगा से संबंधित पहला संग्रहालय गंगा अवलोकन को उद्घाटन किस राज्य में किया है? ये गंगा अवलोकन संग्रहालय का उद्घाटन हुआ है उत्तराखंड में। ये चांदी घाट हरिद्वार में बन रहा है उत्तराखंड में, गंगा अवलोकन। महिलाओं के खिलाफ अपराधों की जांच के लिए किस राज्य ने ऑपरेशन दुराचारी शुरू करने का फैसला किया है? ऑपरेशन दुराचारी चलाया जाएगा उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। टोयोटा कंपनी ने अपने एसयूवी मॉडल अर्बन क्रूजर के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? आयुष्मान खुराना बने हैं टोयोटा के अर्बन क्रूजर के लिए ब्रांड एम्बेसडर। टोयोटा जापान की कंपनी है। तो ये थे September महीने के चौथे हफ्ते से बेस्ट 75 क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएंगे और आपकी तैयारी में मदद हो पाएगी। Thanks for watching, keep supporting Study Cloud.